नमस्कार दोस्तो मनोजैस के विलोग में एक बाद फिर से आपको स्वागत करता हूँ सो दोस्तो आज हम आए हैं उत्ताखन के कोटदवार जिले पोड़ी गड़वाल में यहां आज हम आपको सिद्बली जी के दर्शन कराएंगे और इस मंदिर का आपको पूरा इतियाजी बताएंगे तो वेडियो में लाच्टक बने रहे हैं अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी करें और वेडियो को लाइक भी करें ताकि मेरी आने वाली वेडियो आपको समय पर मिल जाए तो चलिए दोस्तों वेडियो को स्टार्ट करते हैं देख सकते हैं कि यह सिद्बली जी का में दुवार है मंदिर का म। और हम आजपाव काभिशारी दुखान है परसाद की चाय वेकर रहें की और यह पेकेट जो आप देख रहा हैं इस में पेकेट में परसाद है और यह परसाद के ठैली रखी है और यहाँ पर जोते-चप्पल यहाँ पर दख सकते हैं और ये मंदिर की सीडिया है हां से स्टार्ट दोस्तों लेकर चलते हैं आपको सीडियों से उपर उपर हनुवान जी का धाम है सिद्वली जी बाबा और ये सबसे पहले आपको सीडिये चलने पढ़ेंगे सब दे सकते हैं काभी सीडिया है आप उस रद्दालू आ रहे हैं जा रहे हैं दोस्तों ये मंदिर जो है ये खो नदी के टट्स है एक छोटी भाड़ी परिस्तीद है दे सकते हैं मंदिर के चाव दरके काफि पेड़ गिरीन नहीं है और चाव दरह पहाड़ भी है काभी आपे खुला खुला है पेड़ पोदे हैं आपको लेकर चलते हैं Cathedral Election चड़ाते हैं दिखायों किर्बा मेली यहां तोड़कर मंदिर में ले जाएं आए चलते हैं उपर अभी सीड़ी और रहें चुकी हैं अभी तो यहां सीड़ियों को उपर फाइवर लागा रखिए ताकि बरसात में सर्द्दा अलोग हो कोई परसा नहीं नहीं देश सकते हैं दोस्तो हम मंदिय परिसर में आ चुके हैं सीड़िया खतम हो चुकी हैं यहीं वह यहीं वह सिद्बली जी का मंदिर है जब पराड़ी सिद्पिट के नाम से सिद्बली जी के नाम से जाने आता है यह एक छोटा सी पहाड़ी है जिसके उपर मंदिर है और यहां आसपार नीचे देशकते हैं खोवन अधी है लिखाया सिद्बली धाम और काफी बड़ी हावा चल ली यहां पर पराड़ी सिद्बिट सिरी सिद्बली मंदिर कोटद्वार यहां मंदिर पर उपर देशकते हैं लिखाये दोस्तों सिद्बली जिगा मंदिर जो है उत्रहंड के कोटद्वार कजबे से लगबग तीन किलोमेटर की दूरी पर कोटद्वार पोड़ी राष्टी राजमार्ग पर भव्य सिद्बली मंदिर इस्तित हैं यह मंदिर खो नदी के किनारे लगबग 40 मीटर उचे पहाड़ी टीले पर इस्तित हैं कोटद्वार को गड़वाल का परवेश्ट द्वार भी माने आता है और यह सिद्बली मंदिर खोड़ी गड़वाल का फिर्शित देविस्ताले इसकी इस्ताबने के बारे में कहायाता है कि यह तब साधना करने के बाद एक सिद्बाबा को हनुवान जी की सिद्धी अथात सिद्बाबा दारा सिद्बाबा द्वारा स्ताबित बजंगवली कहां जाता है कि बात बिटिस आसनकाल के एक खान मुसलिम अधिकारी अपने घोड़े से कहीं जा रहे थे जैसे ही वे सिद्बली के पास पहुचे वे भेवस होकर गिर गए उन्हें सपने में मंदिर की इस्तापना की जाए जब वे होस में आए तो अपने आसपास के लोगों को अपने सपने के बारे में बताते हैं पुराणिक और सक्ति की महत्व के कारण शर्दालों ने इसे भव्वेता पिदान कर दी इस मंदिर में हिंदू मुसलिम सीख हिसाई के सभी धरम के ल पहुशने के लिए खो नदी पर पुल बना हुआ है वह पुल नदी को पार कनना होगा मंदिर तक तीले पर सीड़िया बनी हुई है द्वार के आसपास परसाद वा चाय की नास्तर की दुकाने भी हैं वहां से परसाद ले सकते हैं उत्रखंड का अपना रेलवे स्टेशन और बस स्टेंड है यहां सिद्वली मंदिर तक पहुशने के लिए बस यह टेक्सी उधारा पहुचा जा सकता है और यहां संड़े और मंगलवा के दिन काफी भीड देखने को भी मिलती है यहां दूर दूर से लाखों के संग्या में सर्दालू आते हैं और यहां से कोटड़वार सहर का एक भेहतिर नजारा देखने को भी मिलता है दोस्तों इस मंदिर में आने के लिए आप फिलाई ट्रेन बस टेक्सी कार या बाइक की सुपिता ले सकते हैं तो चली जानते हैं कि अगर आप सिद्बली मंदिर फिलाई ट्रेयन और बस से भी आते हैं तो आपको कहां आना चाहिए ताकि आप बहां से जल्द ही सिद्बली मंदिर पहुच सके हैं निकट्व हवाई अड़ा जोली गिराइंट है जो यहां से करीब 108 किलोमेडर की दूरी पर देयादून में इस्तिध हैं जोली गिराइंट हवाई अड़ा से कोटवार जाने के लिए आपको बस की सुविदर मिल जाएगी और कोटवार से सिद्बली मंदिर टेक्सी बगेर की जुविदा लेकर आप असनी से जा सकते हैं ट्रेंच से सिद्बली मंदिर कैसे जाएं नजदी की रेल्वेस टेशन कोटवार में है यह जो यहां से करीब 3 यह 5 किलोमेड़ा की दूरी पर दिश्तिध है कोटवार से टेक्सी पगाड़कर आप सिद्बली मंदिर असनी से ज रहें मिलते हैं दोस्तों नेक्स वीडियो में तब तक के लिए जय हिंद जय बजरिंग मिलेगी के लिए जाल आरिंग मिलेग झाल झाल